छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी के एक नेता को aam aadmi party के नेता ने गोली मार दी। यह घटना छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले के खरसिया की बताई जा रही है। घायल भाजपा नेता को अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं गोलीकांड का आरोपी aap नेता मौके से फरार हो गया है। बताया जा रहा है कि ये पूरी घटना आपसी विवाद के कारण हुई है। बता दें कि छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में aam aadmi party के नेता amar agarwal और भाजपा नेता gopal giri का किसी बात को लेकर आपस में विवाद हो गया। ये विवाद इतना बड़ा कि aam aadmi party के नेता amar agarwal ने भाजपा के नेता गोपाल के ऊपर गोली चला दी। जैसी ही गोली की आवाज आसपास के लोगों को सुनाई दी तो घटनास्थल पर लोग इकट्ठा हो गए। वहीं गोली चलाने वाला आरोपी aam aadmi party का नेता अमर भीड़ का फायदा उठाकर भाग निकला। इसके बाद खून से लथपथ भाजपा नेता गोपाल को आसपास के लोगों ने उठाकर अस्पताल ले जाकर भर्ती कराया। भाजपा नेता की हालत अभी नाजुक बताई जा रही है। वहीं इस पूरे मामले की जानकारी जब पुलिस को लगी तो थाने की टीम फौरन मौके पर पहुंच गई। पुलिस आरोपी aam aadmi party के नेता amar agarwal की तलाश में जुट गई है। अब आरोपी के पकड़े जाने के बाद ही आखिरकार ये घटना किस प्रकार घटी उस बात का खुलासा किया जा सकेगा। पुलिस वहीं आरोपी के मोबाइल नंबर को ट्रेस कर कर उसकी तलाश में जुट गई है। बता दें कि साल 2019 के चुनाव में aam aadmi party ने अपना प्रत्याशी अमर को घोषित किया था। साल 2019 के विधानसभा के चुनाव के दौरान खरसिया सीट से aap नेता अमर ने चुनाव लड़ा था। हालांकि इस चुनाव में amar agarwal को बड़े अंतर से हार का सामना करना पड़ा था।